Welcome back students, how are you? I hope that आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। तो हम लोग पढ़ रहे थे chapter one back to school और आज हम पढ़ेंगे पार्ट टू। प्यारे बच्चों, अब तक आपने पढ़ा कि सना जो है एक बहुत ही क्यूट सी प्लम्प सी गर्ल है। आपको याद है प्लम्प का मतलब क्या है? गोलू मोलू। यस, तो एक बहुत ही प्यारी सी बच्ची है जिसको कि वापस से वो वेकेशंस के बाद स्कूल जाने के लिए तैयार है and she is very happy कि वो अपने फ्रेंड से मिलेगी। और स्कूल पहुंचकर वो क्या देखती है हम पढ़ेंगे। Lisa is standing on top of her desk. Run, run fast, she screams. Suhana and Sana do not like the chaos in the classroom. They stop everyone. Stop, stop running, calls out Suhana. तो उन्होंने देखा था कि क्लास में कुछ बच्चे बहुत शोर मचा रहे थे। तो लीजा नाम की एक लड़की थी, वो तो डेस्क के ऊपर खड़ी हुई थी और वो कह रही थी चलो चलो जल्दी भागो जल्दी भागो। सुहाना और सना को ये सब बिल्कुल पसंद नहीं आया। जो क्लासरूम में जो केओस हो रहा था, केओस का मतलब होता है बहुत ही डिस्टर्बेंस, है ना। दे स्टॉप एवरीवन, उन्होंने सबको रोका और उन्होंने कहा प्लीज़ शांत हो जाओ, सभी लोग रुक जाओ। Friends, this is our class, say Sana, we should take care of it, she adds. Sana ने कहा कि फ्रेंड्स देखो ये हमारी क्लास है, हमें अपनी क्लास की केयर करनी चाहिए। जैसे हम अपने घर में रहते हैं मतलब वैसे ही हमें अपनी क्लास की भी केयर करनी चाहिए। जैसे हम अपने घर की चीज़ों का ध्यान रखते हैं वैसे ही हमें अपनी क्लास की भी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। Just then their class teacher Miss Meena enters the classroom. और तभी क्या हुआ, उनकी जो क्लास टीचर थी जिनका नाम था मिस मीना, वो क्लासरूम में एंटर हुई। एंटर हुई मतलब अंदर आई। She, she, she sees the classroom in a mess and get upset. उन्होंने देखा कि क्लासरूम में कितना ज़्यादा मेस है। मेस मतलब बहुत बिखराव, अनटाइडीनेस है ना, बहुत गंदी पड़ी है क्लास, और वो बहुत अपसेट हो गई। She writes be clean, be healthy, be happy on the board. तो उन्होंने एक चॉक पीस उठाया और उन्होंने बोर्ड पे क्या लिखा, be clean, be healthy, be happy, साफ रहो, स्वस्थ रहो, खुश रहो। Sana quickly raises her hand and ask, ma'am what does it mean. Sana ने जल्दी से अपना हाथ उठाया और वो उसने पूछा कि मैम इसका मतलब क्या होता है जो आपने लिखा है। This slogan suggests that cleanliness is the way to good health and happiness. तो मिस मीना ने कहा कि देखो इसका मतलब ये है कि जो क्लीनलीनेस है मतलब जो सफाई है ना, वही अच्छी हेल्थ के लिए और हैप्पीनेस के लिए आ, अच्छा रास्ता है। मतलब कि अगर हम साफ रहेंगे तो हम स्वस्थ भी रहेंगे और हम खुश भी रहेंगे। Explains Miss Meena. She adds, when we walk into an unclean, unclean classroom with waste strewn all over, we don't feel good about our surroundings. We can fall ill if there are unhygienic conditions around us. उन्होंने बोला कि जब हम अपनी गंदी सी क्लास में आते हैं जहाँ पे सभी जगह वेस्ट स्ट्रू होता है, मतलब कि वेस्ट बिखरा हुआ होता है, सब जगह कचरा होता है, तो हम लोग को अच्छा फील नहीं होता है।
और अगर हमारे आसपास की कंडीशंस जो हैं वो गंदी होंगी, अनहाइजीनिक होंगी, तो हम बीमार भी पड़ सकते हैं। On the other hand when we walk into a bright and clean classroom we feel happy. लेकिन वहीं अगर हम एक बहुत ही साफ सुथरे क्लासरूम में आएंगे तो हमको बहुत अच्छा लगता है सुनने में, देखने में और, अ, वहाँ पर रहने में। Suhana stands up and say, you are right ma'am, we are happier and healthier when our surroundings are clean. तो सुहाना स्टैंड होके कहती है, खड़े होके बोलती है कि मैम आप बिल्कुल ठीक बोल रहे हो, और जब हम तब बिल्कुल खुश और हेल्दी रहते हैं जब हमारे आसपास का एरिया भी बिल्कुल क्लीन होता है। Anil, Arif and Lisa apologise for messing up the classroom. Anil, Arif और लीजा ये तीनों जो शैतानी कर रहे थे वो तीनों बहुत ज़्यादा अपनी गलती पे पछताते हैं और वो मैम से माफ़ी मांगते हैं। अपोलोजाइज का मतलब माफ़ी मांगते हैं, सॉरी कहते हैं कि मैम I am sorry, अब हमने क्लासरूम जो गंदा किया है। They also promise to keep their classroom and surrounding clean, और वो ये भी प्रॉमिस करते हैं कि हम अपने आसपास को और अपनी क्लासरूम को एकदम साफ रखेंगे। Miss Meena forgives them and says let us arrange the class in order. Miss Meena सबको माफ़ कर देती हैं, वो कहती हैं चलो चलो क्लास को अरेंज करते हैं अच्छे से। सभी बच्चे फर्नीचर को उसकी जगह पर रख देते हैं। Very good, this looks neat, says Miss Meena. Today let us make some class rules, we will together keep our class in order. तो मैम कहती हैं चलो आज हम, आज से हम कुछ रूल्स बनाएंगे और आज से हम सभी लोग अपनी क्लास को एकदम क्लीन रखेंगे, ऑर्डर में रखेंगे। आई होप आपको समझ आया होगा। Thank you so much.